देली डेलिगेशन उत्रान चल दे सीम तामिसार उपनों मिली दो बड़े मुद्दे सी एक ता ग्यान गोदली साब गुर्दुरा साब दा इशू सी जिड़ा काफी देर तो चल रहा है सिक कौम दे बड़े सेंटिमेंट्स जुड़े है उस तान ना ते सीम साब ने शानू श जिल्दी जिल्दी उफ हैंसला करके उसी कम्यूटी दी जो पावना है उनों पूरी कर दे हुए उस तान जरूर अलॉट करंगे उट देखके कि जड़ा बेस्ट एज़ी पीसी दी एप्रूब दे हुंदा है दूजी गल साड़े कुले जिद वसी बास पूर गयसी उतरा चल दे कई कसान आए जिन आदी जमीना दी समस्या होगी क्योंकि तुसी साड़े जान दे हूँ कि असारा जंगल हुंदा से पंजा साल, साठ साल, सतर साल पहले पंजाब दे कसान आए जंगला नो वाद कीता आज लीस ते लिती जमीन ते आज वो जो सिच्वेशन है जी होगी को सतर साल, साठ साल बाद जो इन आदे विच प्रॉलम्स आगिया लैंड दिया उनना दे पटे खतम हो गया या कुछ हो गया तो जेड़े सतर सतर साल बाद रहे है तो उनना नो आई लग रहे हैं कि उननो जाड़ा जाए जाएगा सो वो कसान साडिक ले आए ते आसी वो इशू भी आसी बाद पर दे के सूध फारम दा आसी चीम निस्टर साब ना गल कीती उनना ने बड़ी वधिया तरीक के ना साड़ी और गल सुनी तो उनने शोर कीता कि मैं आप पर्सनल इंट्रेस्ट लेके एदा सुलूशन जरू कर कि सानु जदो के साड़े कुले आया सारी किमिनूटी क्योंगी जित्थे भी सिख मस्या देश विच वो आस रखता है श्रोम नी काली दादे ते असी पिछली वार उत्तर पर देश टे किसाना नो इस मस्या जी आसी उत्तर पर देश दे सीम योगी जी नो मिले असी उनना न ने वो समस्या हल कर देती सो आज समस्या क्योंगे उत्तर पर देश चोगा सुबा निकल गया सो ऐस करके अगा जी निकल दे कारन वो होनन साड़े कुले के आये ते यह उननो डेलिगेश लेकर आप मैंने बड़ी कुशी है सीम साब ने बड़े बड़ी आत्रीक के ना सारी स की समझी यह कहने पॉस्टेव होनन कि है कि मैंटी माकियों कि जल्दी कर ले रहे हैं